इस क्लास में हम सम्मिदान के भागों के बारे में देखने वाले यानि Parts of Indian Constitution यानि सम्मिदान के जो 22 भाग हैं उन सभी के बारे में इसमें हम देखने वाले हैं और इन सभी भागों के अंतरगती आती हैं 295 अनुच्चेद 12 अनुसूचियां या सभी नहीं के अंतरगत आती हैं आपको सम्मिदान के बारे में बता दूँ कि सम्मिदान जो है ये कानूनी रूप से लेखित यानि मसोदा है कानूनों का लेखित मसोदा है और इसको जो बना था इसको बनाने में कुल 2 साल 11 महीने 18 दि लगा था यानि इसको बनाने के लिए जो पहली वैठक 9 दिसम्मर 1946 को होई थी 9 दिसम्मर 1946 को और इसकी आखरी वैठक होई थी तो इस टाइम के बीच में 2 साल 11 महीने 18 दिन का टाइम लगा था इसे बनाने में और इसे बनाने में कुल 64 लाख रुबे का खड़चा आया था और इस पर 114 दिन तक बहस होई थी ठेक है और यह 29 दिसम्मर 29 नवंमर 1929 को पारित हुआ था और यह लागू तो 26 जनवरी 1950 से हुआ था लेकिन इसमें एक बात और बता दूंगी जब यह पारित हुआ था तो उस टाइम इसमें 395 अनुच्छित थे 22 भाग थे और कुल इसमें 8 अनुच्छियां थी चार जो अनुच्छियां इसमें बाद में सम्मिदान संसोधन के द्वारा जोड़ी गई थी जिसमें पहली अनुच्छि थी वो जोड़ी गई थी पहले सम्मिदान संसोधन के द्वारा 1951 में और यह भूमी सुदार से संब दूसरी नहीं वो दस्वी अनुसूची थी और इसके बाद इसमें ग्यारईवी अनुसूची जो जोड़ी गई ती सम्मिधान संसोदन के द्वारा जोड़ी गई थी 1992-93 में और या पंचायतों से संपन्दित थी और जो बारेवी अनुसूची थी या चोत्तरवे सम्मिदान संसोधन के द्वारा 92-93 में ही जोड़ी गई थी और या नगरपालिकाउं से संब्दित थी आपको बता दूँ कि जो मूल सम्मिदान था और जो वर्तमान सम्मिदान है उसमे मतलब मूल सम्मिदान में अब तक कई बार सम्मिदान संसोधन हो चुके हैं जिस कारण देखा जाए तो जो कुल अनुच्छेद हैं उनकी संक्या 495 तक पहुँच गई है लेकिन ये गिने 395 जाते हैं क्योंकि जैसे 300 क्या बताऊं जैसे सम्मिदान संसोधन कोई हुआ जैसे 243 है तो इसमें संसोधन हुआ पहला संसोधन हुआ तो A हो गया दूसरा देखा जाए तो चाड़ से 95 के आसपास पहुँच गए और अनुसूचियां भी मुल संस्मिदान में आठती है जो बरतमान में 42 वह बार है ठीक है तो अब में टोपिक पर पहुँचते हैं इसमें संमिदान के भागों के बारे में और भागों को देखते हैं कि इसमें एक स संग और उसके राजजचित्रों के बारे में है जो पहला भाग है उसमें संग और राजजचित्रें और या अनुचित एक से लेकर के चार अनुचित तक है आगे भाग दो भाग दो नागरिकता से संबन देते हैं यानि भाग दो में नागरिकता का प्रवदान किया गया है और अनुच्यद पांश से ग्यारे तक किया गया है आगे बहग तीन बहग तीन जो है मूलभूत अधिकार यानि मूल अधिकारों से सम्ven maintenant और इसमें अनुच्यद 12 से 35 तक प्रवदान किया गया है इसका आगे बहग चार बहाग चार में राज्य के नीती निर्देशक तक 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 हैं और यह 36 से लेकर के 51 तक हैं आगे बहाग चार ए इसमें मूल कर्टब बे आते हैं मूल कर्टब बे जो हैं इसमें 51 और बता दूँ कि मूल कर्टब बे जो हैं मूल सम्मिदान में नहीं थे इन्हें जो सम्मिदान स संसोदन हुआ था 22 मां 1906 में उसके द्वारा जोड़े गए थे और इसकी जो सिफारिस की थी एक सुणड सिंग समती थी उस समती ने सिफारिस की थी और उस टाइम इसमे 42 संसोदन के द्वारा 10 मूल कर्थब जोड़े गए थे और जो 11 संसोदन ग्यारेमा जो मूल कर्तव की था वो 2016 संसोधन के दौरा 2002 में जोड़ा गया तो जो सिच्छा से समद्ध थ ह। आगे भाग 5 बाग 5 में संग से समद्ध थ है भाग 5 और इसमें राज्यों से समंध्य बाग शे और इसमें अनुच्चते 152 से 237 तक परवदान किया गया है आगे भाग साथ जो है समिधान ल 5 सातवे समिधान के सासित प्रदेशों का प्रवदान किया गया है यानि भागाट जो है केंदर सासित प्रदेशों से संबन देता है और अनुच्छेद है इसमें 249 से 242 तक आगे भाग 9 भाग 9 पंचायतों से संबन देता है और इसमें 243 P से 243 ZG यानि कुल 18 विसे हैं इसमें और इसको 73 और 44 समिदान संसोदन के द्वारा जोड़ा गया था इन दोनों को आगे बहाग 10 अनुसूचत और जंजाती छेतरों से सम्मन देता है बहाग 10 आगे अनुच्छे 244 और 244 A 244 और 244 A आगे बहाग 11 बहाग 11 में संग और राजियों के बीच सम्मन दें जो बहाग 11 उसमें राजियों और संगों के बीच सम्मन दें यानि जैसे विदाई सम्मन प्रसासनिक सम्मन और इसमें अनुच्छेद है 245 से 243 तक आगे बहाग 12 बहाग 12 में वित्त संपत्ति संम्मिदाएं और बाद जो वित्तिय संबंदे हैं वो भाग बारे के अंतरगत आते हैं और इसका जो प्रावधान है बाग बारे का 264 से ले करके 300A तक किया गया है जो 300A है वो संपत्ति के अधिकार से संबंदेता है यानि जो संपत्ति का अधिकार था जो पहले ब्यापार वाणिज और समागम का प्रावदान किया गया है यानि वागतेरे के अंतरगत भारत के राज चेतर के वीतर व्यापार वाणिज और समागम का प्रावदान है और अनुच्छेद है इसमें 301 से 307 तक आगे वाग चोदे वाग चोदे के अंतरगत संग और राजियो होते हैं ये भाग चोदे से स بنด additions आगे भाग चोदे ए ये अधिकरंड से इसका अनुच्छत है 300 और 322 अा या आगे भाग पंद्रे भाग फंद्रे निरवाचन से स Mutta ते भाग पंद्रे में निरवाचन का प्रफधान है और इस अनुच्छे जो हैं 324 से 329 ए तक हैं आगे है भाग सोले भाग सोले कुछ वर्गों के लिए विसेश उपवंद उपवंदों से संबन देता है भाग सोले और इसमें अनुच्छे दें 330 से 342 तक जैसे SC, ST, OBC यह सभी भाग सोले के अंतरगत हैं आगे है भाग सत्तर है भाग सत्तर है राजवासा से जैसे राजवासा इंदी है तो ऐसे ही राजवासाओं से संबन देता है यह और अनुच्छे 343 से 351 तक है इसमें भाग सत्तर है आगे बाग अठारे बाग अठारे जो है आपतकालीन प्रावदानों से संबन देता है जो आपतकालीन प्रावदान है वो बाग अठारे में है और अनुच्छेद है इसमें 352 से 360 तक यानि राष्टपती यानि जो ये जो बाग अठारे में आपतकालीन प्रावदान है राष तीयापतकल, 360 में, आपको बता दू, 360 में जो बित्यापतकल का प्रवधान है, ये एक भी बार भारत में नहीं लगा है, और राष्टपती सासन गई वा लग चुका है, और राष्टपती ओर राष्टिआफतकल भी 2-3 वा लग चुका है, ठीक है, आगे है भाग 19, भाग 19 है प्रकींड से सम्मंदित और अनुच्छेद है इसमें 361 से 366 तक आगे है भाग 20, भाग 20 जो है सम्मिदान संसूदनों से सम्मंदित है और इसमें अनुच्छेद आता है 368 368 आता है भाग 20 के अंतरगत और यह सम्मिदान संसुदन से सम्मिदान संसुदन की जो प्रक्रिया है दच्छड अफ्रीका से ली गई है ठीक है याद रखना सम्मिदान संसुदन की प्रक्रिया दच्छड अफ्रीका से ली गई है आगे है भाग 21 इसमें अहिस्ताई इसका सम्मिदान का हिंदी में प्रादिकरत पाठ और निरसन के बारे में या निरस्त करने के बारे में और अनुच्छेद है इसमें 393 से 395 तक तो दोस्तों यह important topic था मैंने आप से discuss किया सम्मिदान के बागों के बारे में तो बताईए आपको वीडियो कैसी लगी अच्छी लगी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक सेर जरूर कीजिए अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था पहले प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और दोस्तों के वीच वीडियो को सेर जरूर करें ओके पढ़ते रह